तो गाइज़ आज से तीन महीने पहले तुम्हारा free fire play store से रिमूव हो चुका था और गाइज़ उससे कुछ दिन पहले ही गाइज़ free fire और free fire मैक्स दोनों गाइज़ तुम्हारा ऐप स्टोर से भी रिमूव हो चुका था। मतलब गाइज़ बेसिकली कहने का मतलब ये है जो आज तीन महीने हो गए तुम्हारा free fire रिटर्न में नहीं आया, तो बहुत बंदे को ये लग रहा होगा जो हमारा free fire मैक्स है ना वो भी प्ले स्टोर से हट जाएगा और free fire परमानेंटली बैन हो जाएगा इंडियन सर्वर में गाइज़। तो इसका क्या सीन है, अगर free fire रिटर्न आता है तो उसका कन्फर्म डेट क्या रहने वाला है, वही तुम्हारा भाई इस वीडियो में बताएगा। अगर रिमूव हो जाता है तो उसका कंफर्म रिमूव होने वाला डे कौन सा रहने वाला है, मतलब तुम्हारा किस दिन रिमूव होगा वो भी तुम्हारा भाई तुम लोग को इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल से बताएगा। तो वीडियो को कंप्लीट देखना शुरू से लेके लास्ट तक। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले गाइस हम लोग करेंगे अपने फ़ायदे की बात, तो वीडियो को लाइक करके गाइस चैनल को कर लेना सब्सक्राइब। और गाइस अब बात करते हैं आप लोग के फ़ायदे की। तो गाइस एक ऐप कमाल की एप्लीकेशन की डाउनलोड लिंक तुम लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी। जस्ट जाओ डाउनलोड करो, रजिस्टर करो और तुम लोग को फ्री में मिल जाएगा। जिस नंबर से तुमने साइन अप किया ना उस नंबर के मैसेज में तुमको 160 का रिडीम कोड अगर अभी तक तुमने नहीं लूटा तो जल्दी से जाके लूट लो। ऐप की डाउनलोड लिंक तुमको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में सबसे ऊपर मिल जाएगी। जस्ट तुमको जाना है, साइन अप करना है और तुमको रिवॉर्ड्स मिल जाएंगे गाइज। तो बहुत ईजी स्टेप है। और गाइज ये रिडीम कोड से तुम free fire में वीकली मेंबरशिप भी ले पाओगे या फिर तुम और एक सौ साठ रुपये का जहाँ भी यूज करना चाहो वहाँ पे तुम कर पाओगे। खैर गाइज बात करें आखिर free fire के बारे में, तो सबसे पहले गाइज ये तुम्हारा डाउट होगा क्या free fire बैन होगा या फिर unban होगा, रिटर्न आएगा प्ले स्टोर में। तो सबसे पहले ये डाउट तुम्हारा क्लियर कर देता हूँ मैं। तुम्हारा free fire जो बैन नहीं होगा गाइज वो तुम्हारा आएगा free fire इंडियन वर्जन में। मतलब free fire तो बैन होगा, मतलब तुम्हारा जो free fire है अब वो तुमको प्ले स्टोर पर रिटर्न में देखने को नहीं मिलेगा। जो तुम अभी free fire जो गेम खेलते हो ना वो तुमको अब प्ले स्टोर पर रिटर्न में देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन गाइज वैसा ही ditto copy game free fire जैसा ही तुमको देखने को मिलेगा, जस्ट उसका नेम चेंज होगा। जैसे पबजी को बी जी एम आई है ना, वैसे तुम्हारा free fire का free fire इंडिया नेम होगा या फिर गरेना वाले जो सा भी नेम रखना चाहे वो रखेंगे गाइज। लेकिन तुमको अब free fire रिटर्न में देखने को नहीं मिलेगा। तो एक तरीके से ये कह सकते हैं जो तुम्हारा free fire कुछ दिनों में कम्प्लीटली बैन हो जाएगा। मतलब तुम्हारा free fire और free fire मैक्स जो है अभी प्ले स्टोर पे, free fire मैक्स भी तुम्हारा कुछ दिनों में रिमूव हो जाएगा। जब तुम्हारा free fire इंडियन वर्जन आ जाएगा ना गाइज, तो उसके बाद तुम्हारा free fire मैक्स भी प्ले स्टोर से रिमूव हो जाएगा। उसके बाद हम लोग को खेलने को मिलेगा free fire इंडियन वर्जन। मतलब तुम free fire का एक ही ऐप रहेगा, ना मैक्स रहेगा ना free fire नॉर्मल रहेगा, बस रहेगा free fire इंडिया। और उसमें तुम लोग एक ही सर्वर खेल पाओगे, वो रहेगा गाइज इंडियन सर्वर। इसीलिए गाइज तुम्हारा नेपाल वाला सर्वर और बांग्लादेश वाला सर्वर को अलग कर दिया गया है ताकि उन लोगों को कोई प्रॉब्लम ना हो गेम खेलने में। अब बात करते हैं गाइज कब आएगा free fire इंडिया हमारे ऐप स्टोर पे और प्ले स्टोर पे। तो गाइज free fire बहुत बड़ी कंपनी है गाइज और free fire बहुत बड़ा गेम भी है इंडियन में गाइज। मतलब इंडिया में बहुत बड़ा गेम है गाइज free fire, जिसमें तुम लोग को बहुत यूजर्स हैं जिनके अकाउंट है। अब free fire इंडिया आती है तो उनके डेटा भी तुमको free fire इंडिया में ट्रांसफ़र करने पड़ेंगे, तुमको नहीं गरेना वाले को ट्रांसफ़र करने पड़ेंगे।
तो गाइज़ इसमें लगेगा टाइम। अभी गाइज़ अभी तुम लोग यही सोच के चलो जो तुम्हारा जो free fire इंडिया है ना उसका मेकिंग स्टार्ट भी नहीं हुआ, मतलब जीरो परसेंट है अभी, अभी उस free fire इंडिया बनना भी स्टार्ट नहीं हुआ, तो तुम लोग टाइम अंदाज़ा लगा सकते हो जो कब देखने को मिलेगा। यानी गाइज़ तुम्हारा अक्टूबर या फिर नवंबर या फिर इस ईयर के लास्ट में तुम लोग को दिसंबर मतलब 2022 के एंड में तुम लोग को free fire इंडिया देखने को मिले, या फिर हो सकता है तुमको न्यू ईयर यानी गाइज़ अगले साल free fire इंडिया वर्जन तुमको देखने को मिले। मतलब अभी जो गैप है ना उसको आठ नौ महीने तुम एकदम आँख बंद के कर जाओ, आठ नौ महीने तक तुमको free fire मैक्स से ही तुमको काम चलाना पड़ेगा, कोई अपडेट तुमको देखने को नहीं मिलेगा आठ नौ महीने तक गाइज़। हो सकता है गाइज़ आठ नौ महीने के बाद तुमको देख जाए, और गरेना अगर कुछ जल्दी करे तो पाँच छः महीने में ही देखने को मिल जाए, लेकिन तुम्हारा जो गैप है ना गाइज़ वो कम से कम दो सौ तीन सौ दिन का तो रहेगा ही रहेगा गाइज़। मतलब मेरे हिसाब से बोलूँ ना तो मैं तो सीधा अगले साल बोल दूँ तुम लोग को, जो अगले साल तुम लोग को इंडियन वर्जन देखने को मिल सकता है गाइज़, वो भी मिल सकता है, मिल जाएगा, ये नहीं बोल रहा। और गाइज़ जहाँ तक रही free fire रिटर्न में आने की, मतलब मैंने आप लोग को बता दिया स्टार्टिंग में, जो तुम्हारा free fire अब कभी भी प्ले स्टोर पर तुमको रिटर्न देखने को नहीं मिलेगा। तुम्हारा free fire मैक्स है ना वो भी रिमूव हो जाएगा, free fire को इंडियन वर्जन ही लाना पड़ेगा free fire के लिए गाइज़। अगर गवर्नमेंट अनबैन कर देती है free fire को तो एकदम मज़े ही आ जाएगा, तब तो गाइज़ अभी आ जाएगा तुम्हारा free fire. अगर गवर्नमेंट अनबैन नहीं करती तो तुम्हारा free fire मैक्स भी रिमूव होगा, और उसके साथ गाइज़ तुम्हारा free fire रिमूव हो ही चुका है, तो तुमको देखने को मिलेगा just free fire Indian version. और तुमको मैंने बताया ना free fire इंडियन वर्जन अभी बनना स्टार्ट भी नहीं हुआ, एकदम जीरो परसेंट है गाइज़ free fire का। तो तुम लोग समझ सकते हो कितना टाइम लगेगा एक गेम को बनने में गाइज़। तुमको डेटा ट्रांसफ़र करना, फिर बहुत प्रॉब्लम होगी गाइज़, तुम लोग समझ नहीं सकते कितने टाइम लग जाएगा तुम लोग को free fire इंडिया में आने के वापस, मतलब बहुत टाइम लगेंगे। तो तुम में से काफ़ी बंदे का ये डाउट था, तो सोचा मैं वीडियो बना के क्लियर कर दूँ। तो I hope आप लोग को ये वीडियो पसंद आई होगी, तो पसंद आई होगी तो लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर लेना। बाकी हम मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all.